Hello friends, welcome back to my channel. मैं फिर आई हूँ एक और नेल आर्ट के साथ। तो हम नेल आर्ट स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पर ग्रीन कलर लिया है, जो पैरेट कलर होता है, हल्के वाला। तो हम उसको लगाएंगे। हम ये दो फिंगर्स पर वाइट कलर लगाएंगे और अदर पर हम ग्रीन कलर लगाएंगे। हमारी नेल पेंट ज़्यादा थिन है तो हम तीन से चार कोट लगा लेंगे। हमने नेल पेंट लगा चुके हैं। अब हम इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। तो हमने वाइट कलर लिया है, टूथपिक की हेल्प से ग्रीन वाले कलर पर डॉट करेंगे। हमें डॉट इक्वल ही रखनी है। डॉट की सीधी लाइनें बना लेंगे। तो हमें सेम डॉट रखनी है। तो फ्रेंड्स, ऐसा नहीं होता है कि हम ज़्यादा महंगी नेल पेंट चाहिए हमें नेल आर्ट के लिए। अंडर ट्वेंटी टू फिफ्टी में भी हम अच्छे से नेल आर्ट बना सकते हैं। तो हम सेम डॉट रख लेंगे। हमारी डॉट कंप्लीट हो चुकी है। अब हम जो वाइट नेल है उस पर डिज़ाइन करेंगे। तो हमने ये ग्रीन कलर लिया है डिज़ाइन के लिए। तो आज हम BTTERFLY बनाएंगे। तो हम उसके पंख बना लेंगे BTTERFLY के। अब हम नीचे वाला पंख बनाएंगे।
तो हमारा कंप्लीट हो चुका है पंख इस पर। अब हम दूसरे पर बनाएंगे। तो ये नेल पेंट हल्की है तो हम दोबारा कोट लगा लेंगे। अब हम BUTTERFLY की बॉडी बनाएंगे। तो हमने ब्लैक कलर लिया है बॉडी के लिए। तो दूसरे नेल्स पर भी हम सेम बॉडी बना रहे हैं। अब हम पंखों की आउटलाइन करेंगे। आउटलाइन हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारे पंख अच्छे से दिखें। हम दूसरे नेल पर भी सेम आउटलाइन कर लेंगे। हम इस पर थोड़ी सी शेडिंग कर लेंगे अंदर। तो हमारी BUTTERFLY रेडी हो चुकी है।
अब हम इस पर थोड़ी सी डेकोरेट करेंगे। तो टूथपिक की हेल्प से पहले तो इसकी आईज़ बनाएँगे, फिर इसके अंदर छोटी छोटी डॉट रखेंगे ताकि ये दिखने में अच्छी लगे। अब हम दूसरे नेल्स पर भी सेम डॉट रखेंगे। तो हमारी नेल आर्ट कंप्लीट हो चुकी है। अब हमारी BUTTERFLY बन चुकी है फ्रेंड्स। तो अब हमारा last and important step top coat लगाएँगे। अब हम तो टॉप कोट लगा लेंगे पूरे नेल्स पर। टॉप कोट अच्छे से लगा लेंगे ताकि हमारे नेल्स पर फिनिशिंग आए। तो हमने टॉप कोट लगा लिया है। अगर मेरी ये नेल आर्ट आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। फिर मिलूँगी एक और नेल आर्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।